दोस्तों, कंपनी ने इस ट्रैक्टर को 12 प्लस तीन यूजी गियर के साथ में लॉन्च किया है और साथ ही न्यू हॉलैंड के 25 ईयर पूरे होने की खुशी में कंपनी ने इस ट्रैक्टर को हाई स्पीड के साथ में हाई परफॉर्मेंस भी इस ट्रैक्टर में डाली हुई है। साथ ही साथ इस ट्रैक्टर में आपको रिवर्स पीटीओ जैसा ऑप्शन भी मिलने वाला है। कंपनी ने इस ट्रैक्टर की लिफ्ट कैपेसिटी को 1700 केजी से 2000 तक बढ़ा दिया है। वो भी वे यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का सिस्टम यहाँ पर लगाया हुआ है जिससे इस ट्रैक्टर की जो लिफ्ट कैपेसिटी है एकदम दुगनी हो चुकी है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आज की एक और नई वीडियो के साथ वापस से। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में एकदम बढ़िया ट्रैक्टर का रिव्यू होने वाला है, तो वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सबसे पहले दोस्तों, इस ट्रैक्टर के यदि हम प्लेटफॉर्म की बात कर लेते हैं तो कंपनी ने इस ट्रैक्टर का प्लेटफॉर्म कुछ इस तरीके से डिजाइन किया हुआ है, जिसमें इस ट्रैक्टर का प्लेटफॉर्म कुछ खुरदुरा तरीके से बनाया गया है ताकि किसान भाई चलते समय इसमें फिसल ना जाएं। यहाँ पर देख सकते हैं दो सीढ़ियों टाइप में यहाँ पर बना हुआ है पैरदानी। साथ ही साथ इस ट्रैक्टर में यदि हम पावर स्टीयरिंग की बात करें तो कंपनी ने इस ट्रैक्टर में आपको single acting hydraulic power steering दी हुई है। साथ ही ये ट्रैक्टर फोर डब्ल्यू डी के साथ में आता है, तो यहाँ पर काफ़ी हैवी ड्यूटी आपको सॉफ्ट मिलने वाली है। दोस्तों, यदि हम टायर साइज की बात करें तो कंपनी ने इस ट्रैक्टर में एमआरएफ का बढ़िया टायर साइज, साथ ही नौ पाँच बाई चौबीस का यहाँ पर अगला टायर, पिछले टायर साइज की बात करें तो ये भी एमआरएफ कंपनी का टायर मिलने वाला है, जो कि आपको सोलह नौ अट्ठाईस टायर साइज के साथ में आने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों, अब इस ट्रैक्टर के यदि हम कुछ इंजन की बात करें तो कंपनी ने इस ट्रैक्टर में अल्टरनेटर छत्तीस एम पी एच बारह वोल्ट का रखा हुआ है। साथ ही साथ ये ट्रैक्टर पचास एच पी कैटेगरी के साथ में आता है, तो यहाँ पर आपको बैजिंग मिलने वाली है। फ्रंट से कुछ इस तरीके का लुक नज़र आता है, जिसमें आपको फ्रंट में काफ़ी अच्छी जाली मिलने वाली है। लुक की बात करें तो दोस्तों ये है न्यू हॉलैंड का छत्तीस तीस टी एक्स मॉडल, जो कि पचास हॉर्स पावर का ट्रैक्टर है, जिसमें आपको सुपर प्लस की आपको यहाँ पर बैजिंग मिलने वाली है। बारह plus three U G gear system इस ट्रैक्टर में आपको मिलने वाला है। डबल डबल के हेलोजन लाइट, साथ ही साथ डेडिकेटेड न्यू हॉलैंड का लोगो और फ्रंट में बम्पर काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी मिलने वाला है। दोस्तों, इस ट्रैक्टर का लुक आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और भी इसी तरह की वीडियो देखने के लिए कमेंट करके ज़रूर बताएं कौन से ट्रैक्टर का रिव्यू चाहते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अब इस ट्रैक्टर की और भी फीचर्स की। तो काफ़ी हैवी ड्यूटी यहाँ पर फ्रंट एक्सल मिलने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर यदि हम इस ट्रैक्टर के इंजन की बात करें तो आपको 50 एचपी का इस ट्रैक्टर में थ्री सिलेंडर इंजन मिलने वाला है, जो कि वाटर कूल्ड इंजन इस ट्रैक्टर में होने वाला है।
देख सकते हैं दोस्तों, इस ट्रैक्टर में आपको बॉस कंपनी का फ्यूल इनलाइन पंप भी कंपनी ने इस ट्रैक्टर में ऑफर किया हुआ है। Double double tender oil pump इस ट्रैक्टर में मिलने वाला है। काफ़ी बड़ा ऑयल फिल्टर मिलने वाला है। साथ ही साथ वाटर सेपरेटर की पोजीशन यहाँ पर मिलने वाली है। और दोस्तों काफ़ी अच्छा इस ट्रैक्टर में वाटर सेपरेटर बनाया गया है, जो कि एकदम बेहतरीन डीजल फिल्ट्रेशन का कार्य करता है। साथ ही ठीक सीट के पास में आपको इस ट्रैक्टर का जो गियर बॉक्स होता है कुछ टेढ़ा मेढ़ा इस तरीके से बनाया गया है। बात करें दोस्तों इस ट्रैक्टर की क्लच की, तो कंपनी ने इस ट्रैक्टर में डबल क्लच दी हुई है। यदि हम बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर के हैंडल की, तो काफ़ी हैवी ड्यूटी, काफ़ी बढ़िया हैंडल इस ट्रैक्टर में मिलने वाला है। सुपर शटल गियर भी इस ट्रैक्टर में मिलने वाला है। साथ ही साथ गियर की बात करें तो लो, मीडियम, हाई के साथ में इस ट्रैक्टर में आता है। पीटीओ के लिए अलग से क्लच दी गई है और अलग से लीवर मिलने वाला है। ये देखिए दोस्तों, इस ट्रैक्टर में आपको सीट बेल्ट की भी सुविधा काफ़ी अच्छी इस ट्रैक्टर में मिलने वाली है। राइट साइड बात करें नंबर ऑफ गियर चार और साथ में ही रिवर्स का गियर बॉक्स मिलने वाला है। डीसीपीसी और डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व का लीवर भी यहाँ पर मिलने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर देख सकते हैं पार्किंग का लीवर भी मिलने वाला है। Multi plated oil immerse disc brake भी इस ट्रैक्टर में मिलने वाले हैं। तो दोस्तों इस ट्रैक्टर में भर भर के आपको इस ट्रैक्टर में फीचर मिलने वाले हैं। साथ ही साथ कैनोपी के साथ में न्यू हॉलैंड का छत्तीस तीस बहुत ही लाजवाब ट्रैक्टर नजर आता है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर अल्टरनेटर लगा हुआ है। साथ ही साथ एक और ऑयल फिल्टर भी इस ट्रैक्टर में लगा हुआ है। चलिए अब इस ट्रैक्टर के पिछले हिस्से की बात कर लेते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा सब्सक्राइब जरूर करिएगा। पीछे पीछे देख सकते हैं रिफ्लेक्टर की पोजीशन मिलने वाली है। कंपनी ने इस ट्रैक्टर में पीटीओ लगा के दिया हुआ है, जिसमें आपको 45 हॉर्स पावर का रिवर्स पीटीओ भी इस ट्रैक्टर में मिलने वाला है। और दोस्तों यहाँ पर डबल डबल डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व मिलने वाले हैं। साथ ही साथ इस ट्रैक्टर में एक बड़ी खूबी है जो कि इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी को और भी ज़्यादा बढ़ा देती है। रिफ्लेक्टर की पोजीशन यहाँ मिलने वाली है। टूल बॉक्स भी काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी इस ट्रैक्टर में मिलने वाला है। और दोस्तों और भी यदि हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर देख सकते सिक्स ईयर की वारंटी भी इस ट्रैक्टर में आपको मिलने वाली है। साथ ही साथ इस ट्रैक्टर में बड़ी बड़ी हेलोजन लाइट पीछे दी गई है। इंडिकेटर ब्रेकिंग लाइट का एकदम परफेक्ट कॉम्बो इस ट्रैक्टर में मिलने वाला है। तो दोस्तों कैसा लगा आज का रिव्यू वीडियो? आशा करते हैं आज का रिव्यू वीडियो बहुत अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और आगे आप कौन से ट्रैक्टर का रिव्यू चाहते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आप सेकेंड हैंड ट्रैक्टर का वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज की वीडियो में इतना ही। जय जवान जय किसान।